नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सबका सुबह सुबह की इस खास ज्योतिषीय कार्यक्रम में, जोशीले कार्यक्रम में। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi और आज आप हमसे हमारे टांडा शहर में मुलाकात कर सकते हैं। This is very first after grown up, बड़े होने के बाद पहली बार टांडा में अपने जन्म स्थान पर। मेरा जन्म स्थान टांडा शहर है और आप मुलाकात कर सकते हैं, कुंडली दिखा सकते हैं, कैरियर काउंसलिंग करवा सकते हैं, फैमिली काउंसलिंग करवा सकते हैं। हर तरह से हम आप सबका स्वागत करेंगे। फ़ोन नंबर्स आपके समक्ष हैं, किसी भी नंबर पर व्हाट्सएप, टेक्स्ट मैसेज, कॉल कुछ भी कर सकते हैं। तीनों पे ट्राई किया करिए। कई बार होता क्या है कि कोई खास व्यस्त है, कहीं फ़ोन नहीं उठ पाया है, कॉल बैक नहीं हो पाया, तो कहीं ऐसा ना हो कि इतना बड़ा अवसर आपके हाथ से छूट जाए, निकल जाए। लिहाजा हम तो यही चाहेंगे कि आप बस मुलाकात कर लें। आइए पहले पंचांग की बात कर लेते हैं। आज का पंचांग क्या कहता है। पौष माह शुक्ल पक्ष तृतीया है, दोपहर बारह बज के पंद्रह मिनट तक। इसके बाद चतुर्थी तिथि का उदय रहेगा। चंद्रमा मकर राशि में, नक्षत्र रहेगा श्रवण, योग रहेगा हर्षण। तदनुसार दिनांक 29 दिसंबर दिन रविवार। रविवार को राहु काल शाम चार तीस से छः बजे तक। राहु काल में नए और शुभ काम बिल्कुल नहीं किए जाते। और गुलिक काल का समय रहेगा दोपहर तीन बजे से लेकर के चार बजकर तीस मिनट तक। गुलिक काल हर प्रकार से अच्छा समय माना जाता है। इस समय पर आप कुछ भी काम आरंभ करते हैं तो वो काम जरूर बनता है, ऐसी मान्यताएं हैं। आइए अब भविष्यवाणी की तरफ बढ़ते हैं और जानते हैं आज ग्रहों के इशारे क्या करते हैं। ग्रहों के इशारे क्या कहते हैं और क्या करते हैं आपके साथ। सबसे पहले मेष राशि। पढ़ाई के मामले में दिन बहुत अच्छा है। शिक्षा में आ रही बाधाएं दूर होंगी। शिक्षा क्षेत्र में कुछ अच्छा अचीव करेंगे। व्यापार प्रभावित होगा, बिजनेस में दिक्कत आ सकती है। व्यापारिक दृष्टिकोण से आज बहुत सावधान रहने की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए मामला आज थोड़ा सा टफ रहेगा। नौकरी में दिक्कत आ सकती है, कोई आप पर लांछन लग सकता है। गवर्नमेंट सेक्टर के लिए बहुत अच्छा समय रहेगा। अनुकूलता आपके साथ जुड़ी रहेगी और हो सकता है कि आज बहुत सकारात्मक सोच के साथ आप कदम बढ़ाएं और ये आपके लिए बेहद अच्छा रहेगा।
लव लाइफ की स्थिति थोड़ी सी प्रभावित होगी आज। लव लाइफ बहुत अच्छी नहीं है। देखा जाए तो आज लव लाइफ में स्थितियां ऐसी भी आ सकती हैं कि कोई आप षड्यंत्र के शिकार हो गए, आप पर शक किया गया और भोग आपके आगे आगे आ गया। क्या करना चाहिए आज बताऊंगा, पहले स्वास्थ्य जान लेते हैं। स्वास्थ्य के मामले में आंख और पेट की दिक्कत आज रहेगी, बैक की प्रॉब्लम भी हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए आज? आज भगवान श्री हरि विष्णु का ध्यान करें आप। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। बहुत सारे हमारे अलग धर्म के मित्र हैं, अगर भगवान विष्णु का ध्यान ना करना चाहें तो आप अपने पिता का नाम 3 बार ले सकते हैं। क्या नहीं करना है आज? ज़्यादा जल्दीबाजी नहीं दिखाना है। स्लेटी रंग शुभ है, भाग्य प्रतिशत सड़सठ, सिक्सटी सेवन। हिंदी भी सीखिएगा, आज हिंदी में आपको भाग्य प्रतिशत दिखेगा। वृषभ राशि, पढ़ाई अच्छी चलेगी, शिक्षा क्षेत्र में किसी तरह की मेजर इशू नहीं आएंगे आज, खूब मन लगाकर पढ़ेंगे। पढ़ाई के मामले में दिन बहुत अच्छा रहेगा आज। दोस्तों के साथ कुछ बहुत अच्छा टाइम भी बिताएंगे, घूमने टहलने का कार्यक्रम भी बन सकता है। तो आज विद्यार्थियों के लिए दिन अनुकूल है। मकर का चंद्रमा आपके लिए उत्तम होता है और आप ही की राशि में तो चंद्रमा उच्च का भी होता है वृषभ राशि में। वृषभ राशि, व्यापार आज अच्छा है, अकस्मात धन की प्राप्ति होगी, कोई दोस्त बहुत करीब से मदद करेगा व्यापार में। प्राइवेट सेक्टर में दिक्कतें आ रही हैं, बहुत अच्छा नहीं है। प्राइवेट सेक्टर में कुछ मानसिक अशांति मिलेगी। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए परिस्थितियों को बहुत प्रतिकूल आज दिखाई देना है। गवर्नमेंट सेक्टर वालों के लिए आज दिन बहुत अच्छा है। सरकारी क्षेत्र में आज आपके लिए अनुकूलता रहेगी। आज प्रमोशन के चांसेस हो सकते हैं। बहुत लोग होते हैं रविवार को भी ड्यूटी पे होते हैं, ख़ासतौर पर हमारे सेना के जवान, पुलिस विभाग और भी बहुत सारे मंत्रालय वगैरह भी रविवार क्या 24 घंटा बार हो बारहों महीना खुले रहते हैं। तो अगर आप सरकारी क्षेत्र में हैं तो आपके लिए अब चंद्रमा से मंगल और महादशानाथ से मंगल देख करके प्रेडिक्शन देना होगा। बाकी ज्योतिषियों के लिए भी बता देते हैं। आज का दिन वृषभ राशि वालों के लिए दाम्पत्य जीवन में कुछ उठापटक वाला है। दाम्पत्य जीवन बिल्कुल ठीक नहीं लग रहा है। कुछ स्थितियां आपकी बिल्कुल प्रतिकूल हो रही हैं।
आज मिल बैठ कर के बात करें। स्वास्थ्य के मामले में बताऊंगा, लव लाइफ स्थिति वृषभ राशि बहुत अच्छी है। लव लाइफ में कोई दिक्कत नहीं आएगी। लव लाइफ में एक दूसरे का सानिध्य आज पसंद करेंगे आप। घूमने टहलने का कार्यक्रम बनेगा, लेकिन स्वास्थ्य के मामले में आज आंख और शुगर थोड़ा सा परेशान कर रहा है। कुछ हड्डियों से संबंधित चोट आदि की भी संभावना बन रही है। उपाय के तौर पर आज के दिन को बेहतर करने के लिए एक लौंग पीछे फेंक दीजिएगा अपने। क्या नहीं करना है आज, लाल रंग अवॉइड करना है, नीला रंग शुभ है। पचास प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। मिथुन राशि, पढ़ाई में आज दुविधा रहेगी, शिक्षा में मन नहीं लगेगा, व्यापार अच्छा चलेगा, दोस्त मददगार साबित होंगे, बिजनेस में धन की स्थिति बहुत अच्छी है। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए वाहन का सुख मिलेगा। गवर्नमेंट सेक्टर में कुछ षड्यंत्र हो सकता है, बहुत अच्छा नहीं है। दाम्पत्य जीवन शुभ रहेगा आज। आज समस्याओं का हल निकलेगा, सानिध्य प्राप्त होगा, संतान का सुख है। लव लाइफ की स्थिति डामाडोल है आज। रिश्ते की बात फाइनल होते होने से पहले ही टूट जाएगी। आज विवाद पैदा हो रहा है, डेट पर जाना कैंसिल करें। स्वास्थ्य के मामले में माइग्रेन की समस्या हो सकती है। आज पेट भी कुछ खराब रहेगा। प्रयोग के तौर पर एक दूर्वा का टुकड़ा किसी पौधे के नीचे रख दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज, दूसरे के घर का भोजन नहीं करना। हरा रंग शुभ है। छप्पन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। कर्क राशि, 29 दिसंबर दिन रविवार। कर्क वालों के लिए कई रास्ते खुलेंगे। बहुत सारा भाव, बहुत सारा व्यवहार आपके पक्ष में है। कर्क वालों के लिए परिस्थितियों को बहुत फेवर में करवाने का दिन है पढ़ाई की दृष्टि से। व्यापार अच्छा चलेगा, बिजनेस में दिक्कत नहीं आएगी। व्यापारिक दृष्टिकोण से आज कुछ दोस्त धोखा दे सकते हैं थोड़ी बहुत जगहों पर। सरकारी मशीनरी से कुछ उलझना कष्ट देगा। व्यापार सावधानी बरतने की सलाह दी जाती है। प्राइवेट सेक्टर बहुत बढ़िया है, प्राइवेट सेक्टर में समस्या नहीं आएगी। प्राइवेट सेक्टर में परिस्थितियों को समझने का समय कहा जाएगा। चीज़ें बहुत सकारात्मक है। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए आज नौकरी में दोपहर के बाद एक बदलाव दिखता है। गवर्नमेंट सेक्टर के लिए स्थिति थोड़ी सी टफ रहेगी। गवर्नमेंट सेक्टर बहुत बढ़िया नहीं रहेगा। गवर्नमेंट सेक्टर में आज अचानक से कुछ परेशानी आ सकती है। गवर्नमेंट सेक्टर में कुछ आज ऐसी भी परेशानी आ सकती है कि जांच ही कुछ बैठा दी जाए आपके खिलाफ।
सब पर भरोसा मत करिएगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी के साथ रिश्ते में मधुरता रहेगी। कर्क राशि, दिनांक 29 दिसंबर, दिन रविवार। आज पति पत्नी घूमने टहलने का कार्यक्रम बना सकते हैं। लव लाइफ की स्थिति आज शादी की चर्चा तक जा रही है। आज एक दूसरे के सानिध्य को बहुत अच्छे से निभाएंगे आप और बहुत कुछ सकारात्मक रहेगा। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो किडनी की दिक्कत हो सकती है, पेट से भी कुछ परेशान रह सकते हैं। प्रयोग क्या करना चाहिए आपके लिए? आज के दिन को बेहतर करने के लिए आपको छोटा सा प्रयोग बताता हूँ। चीनी और पानी मिला लीजिएगा और किसी भी हरे पौधे में डाल दीजिएगा, एक चम्मच बहुत है। क्या नहीं करना है आज कर्क वालों को उतावलापन नहीं दिखाना किसी काम के लिए। सफ़ेद रंग शुभ है, उनसठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। 59। सिंह राशि, आज खूब चंचल मन से पढ़ाई होगी। आज एग्जाम वगैरह बहुत बढ़िया क्रैक करेंगे, रिजल्ट पॉजिटिव आएगा, मन प्रसन्न रहेगा, मानसिक तनाव से मुक्ति मिलेगी। गवर्नमेंट सेक्टर की स्थिति बहुत अच्छी रहेगी, बताऊंगा। पहले व्यापार, बिजनेस के लिए थोड़ी सी अस्थिरता की स्थिति है, बिजनेस में कुछ इशू आ सकते हैं, व्यापार बहुत अच्छा नहीं दिखाई देता है। आज कोई दोस्त धोखा देगा। प्राइवेट सेक्टर, प्राइवेट सेक्टर के लिए स्थितियां थोड़ी सी विपक्ष में जा रही हैं। प्राइवेट सेक्टर में कुछ असामाजिक लोगों के साथ उलझन बढ़ सकती है। गवर्नमेंट सेक्टर में आज सिंह राशि वालों को लाभ के अवसर बनेंगे। गवर्नमेंट सेक्टर में कुछ बहुत सकारात्मक होगा। आज सरकारी क्षेत्र में चंद्रमा के मकर में जाने से षड्यंत्रकारी स्वतः धराशायी हो जाएंगे। दाम्पत्य जीवन में तनाव की स्थिति दिखाई दे रही है, कोई महिला मित्र धोखा दे सकती है। आज आपके विरुद्ध षड्यंत्र में आप फंस सकते हैं। पति पत्नी के बीच एक अघोषित दूरी दिखाई देगी। After a very long time. Newly married couples, please take care of your relationship. Singh राशि, स्वास्थ्य बताऊंगा पहले। लव लाइफ, आज यहाँ पर भी भूकंप आया हुआ है, एक दूसरे का वाद विवाद, कुछ ऐसी स्थिति आ सकती है जो बहुत ज़्यादा आपको मानसिक उद्वेग दे दे। स्वास्थ्य के मामले में आज हार्ट की प्रॉब्लम है, साथ ही साथ बैक की प्रॉब्लम भी हो सकती है। कुछ शुगर लेवल भी आज फ्लैक्चुएट करेगा। प्रयोग के तौर पर सिंह राशि वालों के लिए आज लाल रंग का चंदन लिटिल फिंगर में लगाइएगा। क्या नहीं करना है आज सिंह राशि वालों को दूसरे के घर का भोजन नहीं करना है। बादामी रंग शुभ है, चौवन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है, 54। कन्या राशि, पढ़ाई अद्भुत जाएगी, शिक्षा में बहुत लाभ होगा। व्यापार में दिक्कत आ सकती है, बिजनेस आज प्रभावित होगा। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए धन बहुत अच्छा रहेगा आज, उन्नति के संकेत हैं। गवर्नमेंट सेक्टर में भी बदलाव हो सकता है, वाहन का सुख मिलेगा। दाम्पत्य जीवन में तनाव की स्थिति दोस्त ने पैदा किया है, ठीक हो जाएगा। एक दूसरे को समझने की कोशिश अभी तत्काल शुरू कर दीजिएगा। कन्या राशि 29 दिसंबर लव लाइफ स्थितियां पक्ष में करने के लिए खूब प्रयास करेंगे, सफलता मिलेगी। 100% आज डेट पर जाना महा पॉजिटिव होगा, रिजल्ट आएगा चैलेंज के साथ। स्वास्थ्य के मामले में आज आंख और बैक की स्थिति कुछ डामाडोल हो रही है। आंख में भी बैक प्रॉब्लम, स्पाइन वगैरह की दिक्कत हो सकती है। वाहन से भी चोट चपेट की संभावना बन रही है। उपाय क्या करना चाहिए? अगर आपकी राशि कन्या है तो दिन को बेहतर करने के लिए बहुत छोटा सा प्रयोग मैं बताता हूँ। एक छोटा सा ईंट का टुकड़ा माथे से छूकर पौधे के नीचे रख दीजिएगा। क्या नहीं करना आज? आज किसी से ऊंची आवाज़ में बात नहीं करनी है। लाल रंग शुभ है, पैंसठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है, 65। तुला राशि, मन आपका बहुत विचलित रहेगा आज। किसी पुरानी बात को लेकर के थोड़ा सा विवाद दिखाई देता है। आज मन भी आपका थोड़ा परेशान हो सकता है, जिससे पढ़ाई तो प्रभावित होगी आज। व्यापार बहुत अच्छा रहेगा, बिजनेस में लाभ के अवसर बनेंगे, विदेश से भी कुछ धनार्जन हो रहा है। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए बहुत अनुकूलता रहेगी आज, और कुछ रुके कार्य आपके बन जाएंगे। वाहन का सुख मिल रहा है, शादी की बात भी हो सकती है, खासतौर पे तुला राशि की लड़कियों की। गवर्नमेंट सेक्टर के लिए आज स्थितियां बहुत फेवर में नहीं हैं, लेकिन फिर भी कर सकते हैं आप। और सरकारी नौकरी वालों के लिए कुछ ऐसी भी स्थिति आ सकती है, अगर आपकी गवर्नमेंट जॉब है जो आपको एक ऊंचाई तक लेकर के जाए। आज तुला राशि 29 दिसंबर दाम्पत्य जीवन, पति पत्नी के बीच रिश्ता मधुर रहेगा, चीज़ों को मैनेज कर लेंगे। पत्नी कुछ एग्रेसिव ज़्यादा हो सकती हैं तुला राशि वालों की पत्नियां, आज सावधान रहें। और तुला राशि की पत्नियों के जो पति हैं वो आज बहुत फ्लैट रहेंगे, अर्थात बिल्कुल बिछे रहेंगे। संडे का दिन है, बाजी मार लीजिएगा, कुछ अच्छा सा ले लीजिएगा मोहब्बत के साथ।
तुला राशि लव लाइफ स्थितियां बहुत सामान्य है, डेट पे जा सकते हैं। मानसिक शांति आज रहेगी। आज कोई बड़ी समस्या का हल निकलेगा, रिश्ता मधुर बना रहेगा। स्वास्थ्य के मामले में आज शुगर भी परेशान करेगा। कुछ गायनी प्रॉब्लम्स महिलाओं के लिए आज इंतजार कर रही हैं। उनतीस बारह उन्नीस दिन रविवार तुला राशि, उपाय क्या करना है? आज किसी मकान बनाने वाले कुछ मजदूर को प्रसाद के स्वरूप में कुछ फल दे दीजिएगा। क्या नहीं करना है? आज किसी से झूठ नहीं बोलना है। गुलाबी रंग शुभ, इकसठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। वृश्चिक राशि, कुछ अशांत महसूस करेंगे, पढ़ाई नहीं हो पाएगी। व्यापार जबरदस्त रहेगा आज, रुके धन की प्राप्ति होगी। पैसे के मामले में आज बहुत मजबूत रहेंगे। व्यापार बेहतरीन चलेगा आज। कुछ जमीन वगैरह के बारे में भी विचार कर सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर थोड़ी सी मुसीबतें हैं, बहुत अच्छी स्थिति नहीं है। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए दिक्कतें कुछ ज़्यादा आ रही हैं। प्राइवेट सेक्टर में कुछ ऐसी स्थिति भी आ सकती है कि नौकरी ही हाथ से निकल जाए। गवर्नमेंट सेक्टर अच्छा रहेगा समय, वाहन का सुख मिलेगा, मानसिक शांति मिलेगी। आज प्रपोजल मिल सकता है, दाम्पत्य जीवन बेहतरीन रहेगा। आउट ऑफ टर्न प्रमोशन मिल सकता है, बॉस बहुत प्रसन्न रहेंगे, वाहन का सुख रहेगा। दाम्पत्य जीवन में बिल्कुल सदाबहार स्थिति रहेगी। कहीं धार्मिक यात्रा पर जा सकते हैं, कुछ मानसिक शांति मिलेगी, बच्चों का सानिध्य प्राप्त होगा। आज लव लाइफ प्रभावित रहेगा। लव लाइफ में स्थितियां बिल्कुल गड़बड़ है और ये ठीक स्थिति नहीं है जो आपके लिए कहीं से भी कुछ अच्छा करे। लेकिन हाँ, इतना मान करके चलें कि लव लाइफ आज तनावग्रस्त है। स्वास्थ्य के मामले में आज सामान्य रहेगा। पेट से दोपहर के बाद थोड़े से परेशान रहेंगे, डिस्टर्ब रहेगा स्टमक। खान पान पे ध्यान देंगे तो सब कुछ ठीक ठाक रहेगा। वृश्चिक राशि वाले उनतीस बारह को क्या उपाय करें? आज के दिन किसी को चावल दान कर दीजिएगा, कच्चा चावल। क्या नहीं करना है, कहीं से भी आज बहुत ज़्यादा खर्च नहीं करना है। सफ़ेद रंग शुभ है, छाछठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ, सिक्सटी सिक्स। धनुराशि, पढ़ाई नहीं हो पाएगी आज, डिस्टर्ब रहेंगे। पारिवारिक स्थिति थोड़ी सी गड़बड़ है। व्यापार बहुत अच्छा है, बिजनेस में बिल्कुल ऊपर। प्राइवेट सेक्टर के लिए थोड़ा सा अशांत रहेंगे आप। प्राइवेट सेक्टर की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है। नौकरी में भी हो सकता है कि आज कुछ षड्यंत्र के शिकार हो जाए। बॉस चेंज होगा तो मामला ठीक बैठेगा। गवर्नमेंट सेक्टर वालों के लिए धनुराशि 29 दिसंबर आज नई जिम्मेदारी मिल सकती है। सरकारी क्षेत्र में कुछ बहुत मजबूती प्राप्त करने जा रहे हैं। गवर्नमेंट सेक्टर के लिए कुछ स्थितियां बहुत सकारात्मक हैं। लव लाइफ बस ऐसे ही है।
दाम्पत्य जीवन जानो ना, दाम्पत्य जीवन में आज प्रभाव आपका दिखाई देगा। झगड़े की नौबत दो तीन बार आएगी, लेकिन आप मैनेज कर लेंगे। शाम तक कहीं घूमने टहलने का कार्यक्रम बना तो दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा। स्वास्थ्य के मामले में बताऊंगा, लव लाइफ आज नया प्रपोजल थोड़ा सा बेटर फील कराएगा, अदरवाइज तो पुराना रिश्ता बहुत अच्छा अब नहीं चल रहा है। स्वास्थ्य के मामले में आज किडनी और लीवर से संबंधित समस्या रहेगी, कुछ सांसों की दिक्कत भी हो सकती है। प्रयोग के तौर पर आज किसी जरूरतमंद को हरी सब्जी दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज, ब्लैक कलर नहीं पहनना है, पीला रंग शुभ है। उनचास प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है, फोर्टी नाइन। मकर राशि, शिक्षा आज अच्छी चलेगी, पढ़ाई में मन लगेगा, मानसिक शांति मिलेगी, शिक्षा में आ रही मेजर प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। व्यापार अच्छा चलेगा, बिजनेस में भी कुछ लाभ के ही अवसर बनेंगे, नया व्यापार आरंभ हो सकता है। प्राइवेट सेक्टर के लिए मुश्किलें आएंगी, प्राइवेट सेक्टर में कुछ दिक्कतें, मेजर प्रॉब्लम आ सकती है, जैसे नौकरी में कुछ षड्यंत्र कर दिया, धन बढ़ नहीं रहा है, थोड़े से बोर फील करेंगे। मकर राशि, प्राइवेट सेक्टर, आज वाहन से चोट आदि की संभावना भी बन रही है, सावधानी बरतें। दाम्पत्य जीवन के लिए समय अनुकूल रहेगा, दाम्पत्य जीवन में सुधार होगा, रिश्तों में आई तलखी दूर होगी। आज लव लाइफ की स्थिति थोड़ी सी डामाडोल रहेगी, कुछ षड्यंत्र के शिकार हो सकते हैं, सामने वाले का इंटरेस्ट आपसे खत्म होने लगा है। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो उनतीस बारह को मकर राशि वालों को सांस और त्वचा की दिक्कत ज़्यादा परेशान कर रही है, कमोबेश बाकी पेट ओट से तो ठीक है ठाक रहेंगे। मकर राशि स्वास्थ्य के बाद प्रयोग क्या करना है ये बता देता हूँ। आज के दिन को बेहतर करना है तो छोटी उंगली और अंगूठा, ये नमक उठाना है इससे और किसी पौधे के नीचे रख देना है। क्या नहीं करना आज? आज लंबी यात्रा नहीं करना है। काला रंग शुभ है, पचपन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। kumb राशि, दिन मजेदार बीतेगा आज, पढ़ाई में खूब मन लगेगा, शिक्षा में बहुत सकारात्मक सोच विकसित करेंगे, शिक्षा क्षेत्र में लाभ के अवसर बनेंगे। व्यापार आज प्रभावित होगा, बिजनेस बहुत बढ़िया नहीं है, बिजनेस में कुछ मानसिक अशांति रहेगी आज, व्यापार प्रभावित है। प्राइवेट सेक्टर के लिए दिन बहुत अच्छा रहेगा, परिवर्तन सकारात्मक है, आज मानसिक शांति रहेगी। गवर्नमेंट सेक्टर वालों के लिए वाहन का सुख मिलेगा, जमीन के विवाद से बाहर निकलेंगे, बॉस प्रसन्न रहेंगे। दाम्पत्य जीवन सुधार की तरफ है आज, रिश्ता मधुर रहेगा, एक दूसरे का सानिध्य पसंद आएगा, पुराने गिले शिकवे आज दूर होंगे। स्वास्थ्य के मामले में बताऊंगा, पहले लव लाइफ बताएं। आज kumb राशि वाले 29 दिसंबर को लव लाइफ के मैटर पर बड़े असहाय और असहज रहेंगे। आज घूमने टहलने का कार्यक्रम कैंसिल करिएगा, कहीं बात आपकी खुल सकती है, अर्थ का अनर्थ हो सकता है। स्वास्थ्य के मामले में आज सांस और बैक की प्रॉब्लम के साथ साथ हड्डियों की दिक्कत भी परेशान कर रही है। उनतीस बारह को kumb राशि वालों के लिए प्रयोग क्या करना रहेगा सबसे उचित, आज तुलसी माँ की एक पत्ती प्रणाम करके निकल जाइएगा। अब कुछ लोग ये ना कहिएगा कि संडे है तो तुलसी की पत्ती क्यों तोड़ें, नहीं तोड़ना चाहिए, पता नहीं क्या क्या बोलते हैं, ऐसा नहीं है। इसको आयुर्वेद औषधि की तरह आप मान करके चलिएगा। जहाँ तुलसी की पत्तियों का, इनके अर्क का पूरा व्यापार होता है, वहाँ पे तो डेली लाखों टन तुलसी की पत्तियों का तोड़न होता है डेली, ये थोड़ी ना कि वहाँ संडे। तो ये मान्यताओं के ऊपर निर्भर करता है कि आप किस रूप में लेते हैं। जैसे हमने सूर्य के लिए एक वीडियो डाला था, क्या नहीं करना है आज। आज kumb राशि वालों को किसी भी काम के लिए नहीं करना है, मतलब नहीं नहीं करना है। नीला रंग शुभ है, बहत्तर प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। अंतिम राशि मीन। शिक्षा क्षेत्र में आज मानसिक शांति के साथ पढ़ाई अच्छी चलेगी। व्यापार में भी आज मन कहीं लगेगा, कुछ रुके काम आपके बन जाएंगे। मीन राशि वालों के लिए आज पढ़ाई में जल्दीबाजी रोकना होगा, होता ना तुरंत निर्णय ले लेते हैं। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए रुके कार्य हंड्रेड परसेंट बन रहे हैं, लेकिन बिजनेस प्रभावित है, मोटा धन ना लगाइएगा। प्राइवेट सेक्टर में वाहन चेंज के लिए विचार त्याग दीजिएगा, शादी के बाद फाइनल हो सकती है। गवर्नमेंट सेक्टर वालों के लिए आज वाहन का सुख मिलेगा, सानिध्य बना रहेगा, बॉस प्रसन्न रहेंगे, बड़े फैसले हो सकते हैं। दाम्पत्य जीवन में कुछ प्रभाव पड़ रहा है, दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा आज नहीं है, हो सकता है, संभावना बताता हूँ, नकारात्मक होता है तो मैं कोशिश करता हूँ कि सकने की बात करूँ, एकदम बहुत दहाड़ देंगे ना तो आप तो पहले में डर जाएंगे। दाम्पत्य जीवन में संभव है आज किसी के बहकावे में आकर खुद से आग लगाएं आप। मीन राशि की लड़कियों को आज अलग से आगाह करता हूँ, रिश्ते को संभालिएगा। उपाय क्या करना चाहिए बताएंगे, पहले स्वास्थ्य बता देते हैं और लव लाइफ। लव लाइफ की स्थिति बहुत अच्छी रहेगी, शादी की चर्चा कर सकते हैं। स्वास्थ्य में आज हार्ट की प्रॉब्लम और किडनी की दिक्कत हो सकती है। प्रयोग के तौर पर मीन राशि वालों को आज बहुत प्यारा सा प्रयोग बताता हूँ। एक कपूर की टिकिया और एक लौंग कहीं किसी पौधे के नीचे रख दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज, किसी महिला से अभद्र व्यवहार नहीं करना, वैसे तो कभी नहीं करना चाहिए। हरा रंग शुभ है, छाछठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। ये तो रहा हाल मेष से लेकर के मीन तक का आज का राशिफल का। अब बताते हैं कि आज का भाग्याक्षर क्या है, लेकिन पहले बता दें कि आज और कल दो दिन आप हमसे टांडा में मिल सकते हैं। ये टांडा अंबेडकर नगर जिले का एक तहसील है जो कि सरजू जी के किनारे है। तो आइए स्वागत करेंगे आज और कल। नंबर आपके सामने है, उस पर कॉल कर लीजिएगा। चलिए चलते हैं भाग्याक्षर की तरफ।
मेष छोटा आ, वृषभ घ, मिथुन ड अक्षर, मिथुन ढ अक्षर, कर्क झ, सिंह द अक्षर, कन्या घ, तुला द अक्षर, वृश्चिक जा, धनु ट अक्षर, मकर चा, kumb का अक्षर और मीन प, ये आपके अपने वाले भाग्याक्षर है। सादे चौकोर कागज पर लाल रंग की इंक से लिख करके रखना है और बस मस्त होना है। आगे बढ़ते हैं आज की सक्सेस की। दाहिने हाथ की छोटी उंगली से तीन बार अपना माथा छूना है। ये एक दो तीन हो गया। बिना नहाए करिए, ये सब कुछ इसमें दो राय नहीं है। इन सब में कुछ में मैं इसीलिए इनको ना प्रयोग है, ये, ये प्रयोग है कि चलो बाएं हाथ से खा के देखें, प्रयोग है ये, एक एक्सपेरिमेंट है, आओ करके देखें। हम लोग पढ़ते थे पांचवीं छठवीं क्लास में विज्ञान में, प्राइमरी विद्यालय जो उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा संचालित होते हैं, तो मैं तो खैर इंग्लिश मीडियम वगैरह से नहीं पढ़ा था, बट जो भी था वो बहुत अच्छा था। आज की पढ़ाई से मैं तब के सिलेबस वगैरह को अरबों गुना बेहतर मानता हूँ और पाता हूँ। इसके कई अपने कारण हैं, क्योंकि मैं खुद एजुकेशनिस्ट हूँ तो मुझे इसकी, इस बात का अंदाज़ा है। और आप लोग का प्यार आशीर्वाद रहा, जो विश्वविद्यालय खोलूँगा मैं तो उसमें ये रहेगा कि आप क्या पढ़ते हैं, बस आप क्या पढ़ते हैं नहीं, आप क्या पढ़ते हैं, समझ रहे ना। <laughs> चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद प्यार बनाए रखने के लिए। नमस्कार, have a nice day, take care, Shri Radhe. और हाँ, दस ग्यारह बारह को सूरत में भी आ रहे हैं, मुलाकात के लिए समय लीजिएगा। Take care.